जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि रिजल्ट से पहले आप सभी का कटअप जो है कितना हाई रहेगा, कितना लो रहेगा, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर देने वाले हैं। और साथ ही साथ बहुत सारे स्टूडेंट के दिमाग में चल रहा है कि सर सरकारी कॉलेज मिलेगा अथवा प्राइवेट कॉलेज मिलेगा, कौन सा ट्रेड मिलेगा, कौन सा ट्रेड नहीं मिलेगा। तो दोस्तों घबराने की कोई बात नहीं है, आपको श्रेणी वाइज, कट ऑफ वाइज इस बार कितना हाई रहेगा कट ऑफ या फिर लो रहेगा, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर दे दी है। उसके लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहना होगा, तभी जाकर के पूरी जानकारी अच्छी तरह से मिलने वाली है। तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आप सभी को बता दें, इस चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। डॉट नेट बच्चों, आप किसी भी क्वेश्चन में अटक गए हो तो बस क्वेश्चन को फोटो खींचें, क्रॉप करें और सेंड करें। video solution मात्र पाँच सेकंड में मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क से हो, Bihar board, CBSE board, UP, Maharashtra, Rajasthan या फिर और बोर्ड का हो, चाहे वो ITI, JEE Mains छठी से बारहवीं क्लास का हो, इन सब का जवाब मिलेगा डॉट नेट ऐप पर। या फिर कोई भी subject physics, chemistry, math, bio, आपके सभी सवालों का जवाब मिलेगा डॉट नेट ऐप पर। क्लास नौवीं से बारहवीं तक चल रही क्लास इंग्लिश और Hindi Medium में Live Classes, अब पूरी पढ़ाई डॉट नेट ऐप पर। तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं। आप भी डॉट नेट ऐप को इंस्टॉल करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि जो भी छात्र एवं छात्राएं सोच रहे हैं और चाह भी रहे हैं कि हमें सरकारी कॉलेज मिल जाए तो अच्छा बात है, तो दोस्तों घबराने की कोई बात नहीं। हम आप सभी को बता दें कि सरकारी कॉलेज तभी मिलेगा जब तक आप उतना आप नंबर लेकर के नहीं आते हैं। तो आपका कट ऑफ कितना चाहिए सरकारी कॉलेज में एडमिशन के लिए। तो दोस्तों बता दें, B S C E B 2020 के परिणाम घोषणा के बाद बोर्ड द्वारा सभी योग्य उम्मीदवारों के लिए कट ऑफ जारी किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, रिजल्ट के बाद आपका कट ऑफ लिस्ट जारी होगा। उस रिजल्ट के वक्त जो आपका नंबर आएगा उससे आपको पता चल जाएगा कि आपका कौन सा कॉलेज में एडमिशन होने वाला है और कौन सा ब्रांच मिलेगा। दोस्तों आप सभी को बता दें, परीक्षा आयोजित करने वाला प्राधिकारी योग्यता के अंकों को तय करता है जो उम्मीदवारों को एक विशेष पाठ्यक्रम और बिहार के संस्थान में प्रवेश लेने के लिए स्कोर करना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, बिहार के जो संस्थानों हैं ना, उनमें बहुत सारे भीड़ होने के कारण कट ऑफ हाई चल जाता है, लेकिन इस बार थोड़ा कट ऑफ लो रहेगा। उसका रीज़न क्या है आप सभी को बता दें दोस्तों, यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि B C E C E 2020 की कट ऑफ संस्थान और पाठ्यक्रम के आधार पर भिन्न होती है। तो सभी का जो नंबर है सबका आगे पीछे रहता है, किसी का ज़्यादा रहता है, किसी का कम रहता है। फिर भी कम नंबर होने के बावजूद भी अच्छा कॉलेज मिलता है। इसके पीछे रीज़न क्या है तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। लेकिन वीडियो को अब तक लाइक नहीं तो वीडियो को लाइक कर दे। जैसा कि दोस्तों आप सभी को डायरेक्टली हम बता दें, B C E C E 2020 qualifying और कट ऑफ मार्क्स नीचे श्रेणीवार B C E C cut off of योग्यता अंक दिए गए हैं, यानी कि कम नंबर होने के बावजूद भी आपको सरकारी कॉलेज मिल रहा है तो किस कारण से मिल रहा है। तो देखिए दोस्तों बता दें, सामान्य श्रेणी यानी कि जो जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनका बताया गया है क्वालिफाइंग मार्क्स यानी कि 50 परसेंट मिनिमम बताया गया है सामान्य कोटि के लिए। अगर जो जनरल कैटेगरी से बिलोंग कर रहे हैं उनके लिए 50 परसेंट कट ऑफ चाहिए। उसमें से आप सभी को मार्क्स जो चाहिए 600 नंबर का मार्क्स लाना होगा, तभी जाकर के आपको सरकारी कॉलेज मिल जाएगा जनरल कैटेगरी के वाले के लिए है। उसके बाद आता है दोस्तों आरक्षित श्रेणी यानी कि ओबीसी, एससी, एसटी, आपको मिनिमम परसेंटेज लाना है 40 परसेंट, यानी कि नंबर से अगर इसको डिनोट किया जाए तो 480 नंबर लाना होगा, तभी जाकर के आपको सरकारी कॉलेज मिलेगा। अगर आप 480 नंबर मिनिमम बताया गया है, इससे ज़्यादा हाई कट ऑफ जाएगा। और बता दें कि सामान्य श्रेणी पीएच में आता है 45 परसेंट, यानी कि 540 नंबर लाने होंगे। अब आरक्षित श्रेणी में पीएच का जो है 40 परसेंट, चार सौ अस्सी नंबर लाना होगा, तभी जाकर के आपको सरकारी कॉलेज में एडमिशन होगा। अन्यथा आपको सरकारी कॉलेज में अच्छे रैंक के हिसाब से आपका जो मनपसंद ट्रेड है वो नहीं मिल पाएगा। तो ट्रेड अगर आपको अच्छा चाहिए तो नंबर आपको अच्छा आना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, आपका जो रिजल्ट आएगा जनवरी के फर्स्ट वीक में जारी किया जाएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें।